हेलो दोस्तों, Mk Fact Star में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं पांच कानूनी अधिकार बताऊंगा जो हर भारतीय को पता होना चाहिए। दोस्तों, हमारे देश में कानून कुछ ऐसी हकीकतें हैं जिसकी जानकारी हमारे पास ना होने के कारण हम अपने कानूनी अधिकार पाने से वंचित रह जाते हैं। तो दोस्तों, चलिए आज हम आपको कुछ ऐसे पांच रोचक फैक्ट की जानकारी देंगे। दोस्तों, यह जानकारी आपके जीवन में कभी भी काम आ सकती है। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखें। तो चलिए दोस्तों, बिना समय गंवाए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फैक्ट नंबर फाइव, दोस्तों शाम के वक्त महिलाओं की गिरफ्तारी नहीं हो सकती है। दोस्तों, code of criminal procedure section छियालीस के तहत शाम छः बजे से के बाद और सुबह छः बजे से पहले भारतीय पुलिस किसी भी महिला को गिरफ्तार नहीं कर सकती है। दोस्तों, फिर चाहे कितना ही संगीन गुनाह क्यों ना किया हो। दोस्तों, अगर पुलिस ऐसा करते हुए पाई जाती है तो गिरफ्तार करने वाले पुलिस अधिकारियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जा सकती है। दोस्तों, इससे उस पुलिस अधिकारी की नौकरी भी खतरे में आ सकती है। नंबर फोर, दोस्तों सिलेंडर फटने से जान माल के नुकसान पर 40 लाख रुपए तक का बीमा कवर क्लेम कर सकते हैं। दोस्तों, पब्लिक लाइबिलिटी पॉलिसी के तहत अगर किसी कारण से आपके घर में सिलेंडर फट जाता है और आपको जान माल का नुकसान झेलना पड़ता है तो आप तुरंत गैस कंपनी से बीमा कवर क्लेम कर सकते हैं। दोस्तों, आपको बता दें, गैस कंपनी से 40 लाख रुपए तक का बीमा क्लेम कराया जा सकता है। दोस्तों, अगर कंपनी आपका क्लेम देने से मना करती है या टालती है तो इसकी शिकायत की जा सकती है और दोस्तों, दोषी पाए जाने पर गैस कंपनी का लाइसेंस रद्द हो सकता है। नंबर थ्री, दोस्तों कोई भी होटल चाहे वो फाइव स्टार ही क्यों ना हो, आप फ्री में पानी पी सकते हैं और वॉशरूम इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, इंडियन सीरीज एक्ट अठारह सौ सतासी के अनुसार आप देश के किसी भी होटल में जाकर पानी मांगकर पी सकते हैं। दोस्तों, और उस होटल का वॉशरूम भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, होटल छोटा हो या फाइव स्टार, वे आपको रोक नहीं सकते हैं। दोस्तों, अगर होटल मालिक या कोई कर्मचारी आपको पानी पिलाने से या वॉशरूम इस्तेमाल करने से रोकता है तो आप उन पर कार्रवाई कर सकते हैं। दोस्तों, आपकी शिकायत से उस होटल का लाइसेंस रद्द हो सकता है। फैक्ट नंबर टू, दोस्तों गर्भवती महिलाओं को नौकरी से नहीं निकाला जा सकता। दोस्तों, मैटरनिटी बेनिफिट एक्ट 1961 के मुताबिक गर्भवती महिलाओं को अचानक नौकरी से नहीं निकाला जा सकता है। दोस्तों, मालिक को पहले तीन महीने की नोटिस देनी होगी और प्रेगनेंसी के दौरान लगने वाले खर्च का कुछ हिस्सा देना होगा। दोस्तों, अगर वो ऐसा नहीं करता है तो उसके खिलाफ सरकारी रोजगार संगठन में शिकायत कराई जा सकती है। दोस्तों, इस शिकायत से कंपनी बंद हो सकती है या कंपनी को जुर्माना भरना पड़ सकता है।
फैक्ट नंबर वन, दोस्तों पुलिस अफसर आपकी शिकायत लिखने से मना नहीं कर सकता है। दोस्तों आईपीसी के सेक्शन एक सौ छियासठ ए के अनुसार कोई भी पुलिस अधिकारी आपकी कोई भी शिकायत दर्ज करने से इनकार नहीं कर सकता है। दोस्तों अगर वह ऐसा करता है तो उसके खिलाफ वरिष्ठ पुलिस दफ्तर में शिकायत दर्ज कराई जा सकती है। और दोस्तों अगर वह पुलिस अफसर दोषी पाया जाता है तो उसे कम से कम छः महीने से लेकर एक साल तक की जेल हो सकती है। दोस्तों या फिर उसे अपनी नौकरी गंवानी पड़ सकती है। दोस्तों आपको हमारे पांच कानूनी अधिकार जानकर कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। दोस्तों अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल वाले आइकन को दबाना ना भूलें। तो दोस्तों चलिए हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।